Hi, good morning. GAT B, जिसे हम लोग पहले JNU ceeb के नाम से जानते थे, उसके क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस कर रहे हैं हम लोग 2022 paper part 5। Question number 5 to 2 biochemistry का। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, one is labelled as assertion और दूसरा लेबल्ड किया गया है रीजन के रूप में। असर्शन कह रहा है कि major source of energy for the basic functioning of the cell is derived from oxidative metabolism. ये स्टेटमेंट ट्रू है। ऑक्सीजन का इस्तेमाल करके कार्बन मॉलिक्यूल्स को डिग्रेड करके हम एटीपीज बनाते हैं और उसी से ऑर्गेनिज्म की लाइफ चल रही होती है, तो ये ट्रू है assertion. Reason R, mitochondria oxidise करता है सबस्ट्रेट टू CO2। जो भी माइटोकॉन्ड्रिया को सबस्ट्रेट मिलेगा NADH, P, FADH2 वगैरह, वो अल्टीमेटली उन्हें CO2 में कन्वर्ट कराने की कोशिश करेगा। ऐसा तो नहीं है खैर। NADH से इलेक्ट्रॉन निकाल करके इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को दिए जाएंगे ताकि पानी बन सके। हाँ, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एसिटाइल कोएंजाइम ए जैसे मॉलिक्यूल को, जो कि कार्बन के हैं, उन्हें CO2 में कन्वर्ट किया जाता है। Transferring the high energy electron for molecular oxygen to glucose. अब यहाँ पे मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन निकाल के ग्लूकोज को दिए जा रहे हैं, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। इंडीड हम लोग जानते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो रेस्पिरेटरी चैन पाई जाती है जहां कॉम्प्लेक्सेस लगे हैं, तो यहाँ पर जैसे एसिटाइल कोएंजाइम ए आया जो कि ग्लूकोज से था, इससे इलेक्ट्रॉन निकाले जाएंगे और इलेक्ट्रॉन दिए जाएंगे ऑक्सीजन को ताकि वो पानी बन सके। तो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन से निकाले नहीं जा रहे, ऑक्सीजन को दिए जा रहे हैं पानी बनने के लिए। तो रीजन आर जो है वो है false. A is true, R is false. Both A and R are true, R correct explanation हो गया, भूल जाओ। ए और आर ट्रू हैं, भूल जाओ। ए ट्रू है, आर फॉल्स है, तो यही इसका आंसर है 2087। Question number 505, regulation of lac operon is negative. जब कभी किसी डीएनए से कोई प्रोटीन आकर के बाइंड करे और बाइंड करने के बाद में ये जीन को शट डाउन कर दे, तो इसे बोलते हैं हम लोग नेगेटिव रेगुलेशन। और लैक ऑपरॉन हमने देखा है, हमने पाया है कि लैक रिप्रेसर ऑपरेटर साइड से बाइंड करके लैक ऑपरॉन को ऑन नहीं होने देता। अब इसी बात को ऑप्शन में देख लीजिए, operon is expressed at local level to allow lactose entry, ये पॉइंट नहीं है इसका। लैक्टोज बाइंड करता है इंड्यूसर से, एक्टिवेट करता है ऑपरॉन को। हम बात कर रहे हैं जब रिप्रेसर बाइंड करता है प्रोटीन डीएनए से और सिस्टम शट डाउन हो जाए तब बोलेंगे negative. Expression of operon is blocked by active repressor. Active repressor जब बाइंड करता है डीएनए से तब ऑपरॉन ब्लॉक हो जाता है, तो ये है इसका करेक्ट आंसर 2019। क्वेश्चन आईडी है 505। इसी तरीके से अलग-अलग ऑपरॉन को हम लोग नेगेटिव ऑपरॉन या फिर पॉजिटिव ऑपरॉन में क्लासीफाई करते हैं। क्वेश्चन है 500। Given below are two statement, one is labeled as assertion A and other is labeled as reason R. Assertion A कह रहा है attenuation of trp operon is possible in bacteria. Attenuation का मतलब है कि जब जीन का एक्सप्रेशन ऑन होना शुरू हो गया तो इस आरएनए से प्रोटीन ना बने, ये भी पॉसिबल है। यहां तक कि ये आरएनए आगे ना बने, ये भी पॉसिबल है। तो इसको हम अटेन्यूएशन बोलते हैं। ट्रिप ऑपरॉन में हमने लीडर सीक्वेंस की वजह से देखा हुआ है।
दूसरा बोल रहा है transcription and translation are coupled. Bacteria में ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन कपल्ड होते हैं। जैसे मान लीजिए ये डीएनए है और डीएनए पर एक आरएनए पॉलीमरेज आरएनए बना रहा है। इसी टाइम राइबोसोम आके बाइंड करके इससे प्रोटीन बनाना शुरू कर देंगे। तो जहां एक तरफ ट्रांसक्रिप्शन चल रहा है वहीं पर ट्रांसलेशन चल रहा है और इसी वजह से एटेन्यूएशन पॉसिबल हो पाता है। तो असर्शन ए और असर्शन रीजन आर दोनों करेक्ट हैं और रीजन आर करेक्ट भी है उसको डिफाइन करने के लिए। ऑप्शन दे रखे हैं, बोथ ए और आर ट्रू है, आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ए की, ऑप्शन की आईडी 1997। आगे हमें पढ़ने की जरूरत भी नहीं है जब हमें मालूम है कि दोनों बातें ठीक थी और एक दूसरे का रीजन है। तो क्वेश्चन नंबर 500 के लिए यही है correct answer. Question number 482, why is golden rice pale yellow in colour? Indeed golden rice magic point है इस हिसाब से कि हम प्लांट टिश्यू कल्चर में या प्लांट की जेनेटिक इंजीनियरिंग में हम लोग क्या-क्या गुल खिला सकते हैं। विटामिन ए की कमी से निपटने के लिए गोल्डन राइस बनाया गया था और गोल्डन राइस गोल्डन इसीलिए दिखता है क्योंकि वहां बीटा कैरोटीन की मात्रा बढ़ा दी गई है और इसीलिए ये हमें दिखने में गोल्डन या फिर पेल येलो दिखता है, इसलिए इसका नाम भी था गोल्डन राइस। और ये जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा मॉडिफाइड क्रॉप है जिसे आप जीएम भी बोल सकते हो, जेनेटिकली मॉडिफाइड। तो आंसर है इसका it is rich in beta carotene. ID है 1926। Question number 501, which is the correct order of progressive higher level of chromatin organization? Nucleosome दे रखा है, 13 नैनोमीटर क्रोमेटिन फाइबर दे रखा है और लूप डोमेन। भाई देखिए सबसे हल्का मॉलिक्यूल है 11 नैनोमीटर का, जिसे हम न्यूक्लियोसोम बोलते हैं। तो एक को तो पहले होना ही है, फिर उसके बाद जैसे कि मालूम पड़ा कि ये हमारे 11 नैनोमीटर फाइबर बना, फिर ये आपस में घूम करके आपका 30 नैनोमीटर का फाइबर तैयार होता है। तो बी सेकंड नंबर पे आना है और फिर सी लूप्ड डोमेन सबसे लास्ट में आएगा। तो करेक्ट आईडी है 2001। क्रोमेटिन का बनना, क्रोमोसोम की पैकेजिंग होना, न्यूक्लियोसोम का ऑर्गेनाइजेशन, ये हमेशा से एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आजकल तो हम लोग ये भी पढ़ते हैं कि हेटेरोक्रोमेटिन यूक्रोमेटिन का जो इंटरकन्वर्जन है वो जीन रेगुलेशन में भी रोल निभाते हैं। क्वेश्चन नंबर 552, मैच करना है लिस्ट 1 को लिस्ट 2 के साथ। इंडीड ये म्यूटेशंस के हैं जिसे हम डीएनए डैमेज रिपेयर में पढ़ते हैं, जेनेटिक्स में भी देख लेते हैं। टर्म्स हैं silent mutation, missense, nonsense, frame shift. और फिर दे रखा है कि इसका क्या मतलब है। साइलेंट म्यूटेशन उसे बोलते हैं जिसमें डीएनए बदलाव आया बट अमीनो एसिड की सीक्वेंस एज सच रही, तो अमीनो एसिड सीक्वेंस अनचेंज्ड, ये है ए का 4। अब ए का 4 मेरे पास यहां पर है और यहां पर है। मिससेंस में केवल एक अमीनो एसिड की सीक्वेंस बदल गई।
Amino acid sequence is changed in one amino acid, यानी कि बी का थ्री। तो बी का थ्री मेरे पास केवल यहां पर अवेलेबल है, आंसर आ चुका है ऑलरेडी। नॉनसेंस वो होते हैं जो कोडिंग को नॉन कोडिंग में कन्वर्ट कर दें, मतलब जहां स्टॉप आ जाए अमीनो एसिड की जगह पर। तो amino acid codon is change to stop codon, यानी कि सी का वन। और फिर लास्ट है फ्रेम शिफ्ट, कि भाई पूरा रीडिंग फ्रेम ही बदल जाए, अमीनो एसिड का जो सीक्वेंस है वही सारा चेंज हो जाए। तो डी का second, amino acid sequence beyond the site of mutation is changed. सबसे खतरनाक म्यूटेशन में से एक माने जाते हैं नॉनसेंस और frame shift mutation. Correct answer है इसका 2207। Question number 570, the Flavr Savr tomato was the first genetically engineered crop product commercialised for human consumption. This transgenic tomato is known for. Indeed जब कभी सबसे पहले फ्लेवर सेवर टमाटो बना तो काफी हो हल्ला बचा, और यहीं से हमने ये बात भी करनी शुरू कर दी कि जीएम फूड खाना ह्यूमन के लिए ठीक है या नहीं। असल में इस टमाटर में खास बात यह थी कि ये लाल होने के बाद भी खराब नहीं होगा। नॉर्मल जो टमाटर हुआ करते थे, जैसे ही पेड़ पर लाल हुए तो वो शेल्फ लाइफ एक दिन की या दो दिन की हुआ करती थी, लेकिन ये वाले टमाटर लाल होते हैं लेकिन टमाटर खराब नहीं होता। तो आप जानते हैं कि टमाटर को राइप करने के लिए इथाइलिन नाम का प्लांट हार्मोन जिम्मेदार है, ज़्यादातर फलों में पेड़ों में यही होता है, लेकिन यहीं पर इस इथाइलिन जीन को काम करने से रोक दिया गया है। तो ये शेल्फ लाइफ इंक्रीज करने के लिए बनाया गया था, इसमें टेस्ट या फिर कुछ कंपोनेंट की बात नहीं थी। क्वेश्चन की करेक्ट आईडी है 2279। 562, RNA virus are entirely dependent on the host for. देखिए आरएनए वायरस जनरली अपना खुद का आरएनए पॉलीमरेज की जीन लेके आते हैं, अगर उन्हें कहीं इंटीग्रेट करना है तो उसकी जीन भी अवेलेबल है, लेकिन आरएनए वायरस के अंदर जो चीज अवेलेबल नहीं है वो है प्रोटीन ट्रांसलेट करने वाले मशीनी कंपोनेंट। राइबोसोम बनाने की एबिलिटी उसमें नहीं होती। हम ये नहीं कह रहे कि आरएनए पॉलीमरेज अपने एंजाइम साथ में लेके आ रहा है, लेकिन उसके जीनोम में मैसेज अवेलेबल है आरएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज के लिए, या फिर उसके खुद के जो आरएनए पॉलीमरेज जो आरएनए बनाएंगे पढ़ने के लिए मैसेंजर आरएनए में, लेकिन राइबोसोम बनाने की एबिलिटी उसमें नहीं होती। इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है 2248। क्वेश्चन नंबर 512, the primary function of class first and class second MHC molecule is. देखिए इम्यून सिस्टम में तीन मॉलिक्यूल्स के नाम बड़े खास हैं, जिसमें से एक है एमएचसी, दूसरा है टीसीआर, तीसरा है एंटीबॉडी, एक और ले लेते हैं पीआरआर, पैथोजन रिकॉग्निशन रिसेप्टर। इनमें से एमएचसी का जिक्र हमेशा आता है। एमएचसी वन और एमएचसी टू ये दो टाइप के होते हैं और ये डिफरेंट टाइप के एंटीजन्स को पहचानते हैं। MHC one T C cell को एंटीजन प्रेजेंट करता है और MHC two T helper cell को प्रेजेंट करता है। तो एंटीजन को एमएचसी पे चिपकाएंगे और फिर एमएचसी बाउंड एंटीजन को ही टी सेल पहचानती हैं।
जैसे एंटीबॉडी नॉर्मल फ्री एंटीजन को पहचान सकते हैं, टी सेल ऐसे फ्री एंटीजन नहीं पहचान सकते। टी सेल केवल एमएचसी रेस्ट्रिक्टेड एंटीजन को ही पहचान पाते हैं। मतलब अगर कोई एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल है जिसके एमएचसी पर एंटीजन लगा हुआ है, मान लीजिए ये है एमएचसी और ये है एंटीजन, तो टी सेल आएगी अपने रिसेप्टर से इसको पहचानेगी, लेकिन साथ में वो एमएचसी को पहचानती है। तो इसलिए टी सेल को दिखाने का, एंटीजन प्रेजेंट करने का एक तरीका है। अब इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं, binding peptide antigens for recognition by antigen specific receptors on the T cell, T cell को दिखाते हैं, ये करेक्ट स्टेटमेंट। मीडिएशन हुआ है T independent B cell response, ऐसा नहीं है। Helping in endocytosis of and, ये भी नहीं है। और एड्स ऑप्शनाइजेशन, ये भी नहीं है। तो करेक्ट आंसर है 2045। बाकी बातों के हर एक के अपने अलग अलग मतलब हैं, जो कि आपको हमेशा पता होना चाहिए, क्योंकि एग्जाम्स में जनरली जो ऑप्शन के अंदर बात भी रखी होती है, ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ही होते हैं। क्वेश्चन नंबर 496, मैसेंजर आरएनए में इंट्रोन निकाला जाते हैं और हमने ये पाया कि मैसेंजर आरएनए के इंट्रोन निकालने के लिए जनरली एक स्पाइसिंग मशीन होती है पूरी, प्रोटीन और आरएनए कॉम्प्लेक्सेस। लेकिन फिर ट्रांसफर आरएनए भी इंट्रोन होते हैं और राइबोसोमल आरएनए भी इंट्रोन पाए जाते हैं। ये इंट्रोन खास तौर से राइबोसोमल आरएनए वाले वो अपने आप को काट के बाहर निकाल लेते हैं, इनको बोलते हैं हम लोग सेल्फ स्प्लाइसिंग इंट्रोन्स। और जब भी कभी आरएनए अपने आप को काट के बाहर निकाल ले, मतलब वो एक रिएक्शन कैटलाइज कर रहा है, तो कोई भी ऐसा आरएनए का मॉलिक्यूल जो रिएक्शन कैटलाइज कर सके उसको राइबोजाइम कहा जाता है। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर है 1982। Question number 490, given below are two statements about H N R N A processing. H N R N A कुछ अलग नहीं होता। जब कभी न्यूक्लियस में आरएनए जनरेट हुआ और वो अभी तक मैच्योर नहीं हुआ तो उसे बोलते हैं हेट्रोजीनियस आरएनए। आमतौर पर मैसेंजर आरएनए का प्रीकर्सर फॉर्म है ये। फिर बाद में इसकी कैपिंग होती है, टेलिंग होती है, इंट्रॉन्स हटाए जाते हैं, जैसे हम लोग पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन कहते हैं। उसके बाद जाके मैच्योर मैसेंजर आरएनए बनता है। इसको लेकर के स्टेटमेंट है पहला, capping occurs by addition of methyl adenosine triphosphate at the 3 prime end. असल में एम सेवन जी ऐड किया जाता है 5 प्राइम एंड पर, जिसे कैपिंग कहते हैं। हम एडेनिन ऐड नहीं करते, हम करते हैं ग्वानिन ऐड। तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है। स्टेटमेंट सेकंड है, during tailing about 200 to 300 adenylate residues are added at the 3 prime end. तो जो इस आरएनए का 3 प्राइम एंड है वहां पर खूब सारे एडेनिन ऐड किए जाते हैं पॉली ए पॉलीमरेज एंजाइम के द्वारा। और ये एंजाइम को, क्योंकि ये एक तरह का समझो कि आरएनए पॉलीमरेज है, एडेनिन्स ऐड कर रहा है, लेकिन इसे टेम्पलेट नहीं चाहिए होता, इसलिए अलग तरह का एंजाइम है। ये जो एडेनिन ऐड किए जाएंगे काफी सारे होते हैं, 200 से लेकर 300 के आसपास तक, और इसी को हम लोग बोलते हैं 3 प्राइम टेल। ये स्टेटमेंट ट्रू है। तो अब स्टेटमेंट देख लीजिए, स्टेटमेंट 1 को फॉल्स होना है और सेकंड को ट्रू। तो करेक्ट आंसर है 1960। क्वेश्चन नंबर 525 बायोकेमिस्ट्री से, given below are two statements. Statement 1 है कि fatty acid synthase is an example of tetramer of a multi enzyme polypeptide. Statement false है। इंडीड ये अपने आप में खास है कि इसमें एक ही पेप्टाइड फोल्ड होकर के काफी सारे अलग-अलग डोमेन बनाती है, लगभग 7 या 8 डिफरेंट डोमेन, और हर एक डोमेन एक अलग एंजाइमेटिक रिएक्शन दिखा रहा होता है। मतलब हर डोमेन एक एंजाइम की तरह बिहेव कर रहा है, लेकिन है ये एक ही पेप्टाइड। तो ये जो एग्जांपल दे रखा था कि टेट्रामर है, मल्टी एंजाइम पॉलीपेप्टाइड है, ऐसा नहीं है, ये फॉल्स है। फिर स्टेटमेंट 2 है, each polypeptide harbour 7 independent enzymatic function. हाँ, ये बात ठीक कर रखा है कि 7 एंजाइमेटिक फंक्शन हमें वहां देखने को मिलते हैं। In light of the whole statement choose the correct answer. तो मेरा 1 is false and second is true, 1 is false and second is true. Answer की आईडी है 2100। क्वेश्चन नंबर 473, डीएनए रेप्लिकेशन में से एक और क्वेश्चन है, which enzyme catalyse strand separation at the replication fork. तो डीएनए के दोनों स्ट्रैंड को सेपरेट करने वाला एंजाइम बीच में से जो हाइड्रोजन बॉन्ड तोड़ेगा उसका नाम है डीएनए हेलिकेज। रेप्लिकेशन प्रोटीन ए ये बाद में काम आता है, शुरुआत में भी। डीएनए टोपाइसोमरेज जो सुपर कोइलिंग है उसको हटाने में काम आता है, और डीएनए पॉलीमरेज तो मेन रेप्लिकेटिंग एंजाइम है। तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर है 1890 डीएनए हेलिकेज। क्वेश्चन नंबर 568, मैंने आपसे पहले पूछा था कि भाई जब हम कोरोना वायरस की बात कर रहे हैं तो आज हम वैक्सीन इस्तेमाल करते हैं, कौन सी वैक्सीन कैसी है हमारी। यहाँ पूछा हुआ था कि इनएक्टिवेटेड वैक्सीन कौन सी है, मतलब वायरस पूरा है लेकिन, अ, मरा हुआ है। तो भारत बायोटेक की कोवैक्सीन ये है जो इस तरह की वैक्सीन है। बाकी कोविशील्ड, स्पुतनिक 5 और मॉडर्ना, मैसेंजर आरएनए, ये सारी वैक्सीन्स आरएनए बेस्ड वैक्सीन्स हैं, इसमें वायरस कंप्लीट इस्तेमाल नहीं होता। Question number 557, in the human ABO blood group system the allele A and B are dominant to O. What will be the number of different possible genotypes? देखिए I O, I A, I A, I A, ये दोनों ब्लड ग्रुप ए के लिए हैं। फिर I O, I B, I B and I B, ये दो जीनोटाइप अवेलेबल हैं बी के लिए। देन उसके बाद है हमारा आई ओ, आई ओ, ये सिर्फ ओ ब्लड ग्रुप के लिए, और आई ए, आई बी, ये है ए बी ब्लड ग्रुप के लिए। तो कुल मिलाकर मेरे पास 2 और 2 4 और 2 6, 6 डिफरेंट टाइप के जीनोटाइप पॉसिबल हैं। आंसर है 2227।